जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है मत्ती की पुस्तक, उसका चौथा अध्याय और उसका चौथा वचन। वचन कहता है, पर उसने उत्तर दिया, ये लिखा है, मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं परंतु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थी वचनों में अद्भुत शिफा है, ज्ञान है और सुरक्षा है। परमेश्वर धन्यवाद, तू मसीहा है हमारा, धन्यवाद। दोस्तों, वचन क्या कहता है? वचन को समझने की बहुत ज़रूरत है मेरे भाई। वचन कहता है और वचन हमें याद दिलाता है कि हम कौन हैं। हम कौन हैं? हम यीशु मसीह में चुने हुए हैं। हमने नया जन्म प्राप्त किया है, हम नई सृष्टि पा चुके हैं, हमें नई आत्मा मिली है, हमें परमेश्वर की आत्मा मिली है, यानी कि परमेश्वर ने अपनी आत्मा हम में उड़ेली है। और वो आत्मा और वो आत्मा कैसे काम करती है? परमेश्वर के वचन के द्वारा। हमारी आत्मा का भोजन क्या है? वचन। हम पहले शरीर के अनुसार जिंदगी निभाते थे, लेकिन अब हम मसीह हैं और हमारे पास परमेश्वर की आत्मा है। हमारे पास वो वचन है जिसके द्वारा हम अपने जीवन को निभाते हैं, जिसके द्वारा हमें अपने जीवन को निभाना चाहिए। तो दोस्तों, ये बहुत ज़रूरी है, जब हम आज की ज़िंदगी जीते हैं, जब हम मसीह ज़िंदगी जीते हैं, तो क्या ज़रूरी है ये देखना अपने आप में कि हम कौन से वचन के द्वारा ज़िंदगी जी रहे हैं, कौन सा वचन परमेश्वर का हमारे जीवन में काम कर रहा है। अगर हम ऑफिस जाते हैं तो हम किस वचन के द्वारा अपने जीवन को निभा रहे हैं। अगर हम अपने दोस्तों के संग रहते हैं तो कौन सा वचन काम कर रहा है। अगर हम किसी अपने बिजनेस में हैं तो कौन सा वचन हमारे जीवन में काम कर रहा है। अगर हम अपने पति के साथ हैं या अपनी पत्नी के साथ हैं या अपने दोस्तों के साथ हैं या अपने अगुओं के साथ हैं तो कौन सा वचन हमारे जीवन में काम कर रहा है। इस चीज को देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर वचन नहीं है तो जीवन नहीं है, अगर वचन नहीं है तो प्रभु नहीं है, अगर वचन नहीं है तो उद्धार नहीं है, अगर वचन नहीं है तो हमारी मुक्ति नहीं है, और अगर वचन नहीं है तो परमेश्वर का सामर्थ जो हम में है वो काम नहीं करेगा। हालेलुया। और जब वो काम नहीं करेगा तो शैतान के तीर, शैतान के जलते हुए तीर आपको भस्म कर देंगे। इसीलिए, इसीलिए इफिसियो 6:17 क्या कहता है, और उद्धार का टोप तथा आत्मा की तलवार जो परमेश्वर का वचन है ले लो। ध्यान दीजिए दोस्तों, ध्यान दीजिए, क्या कहता है वो? आत्मा की तलवार। क्या है आत्मा की तलवार? परमेश्वर का वचन। उसको ले लो अपने साथ, हर पल रखो, हर क्षण। आप कहीं भी जाएं, आप कहीं भी रहें, आप कहीं भी बात करें, आप कहीं भी अपने जीवन को निभाएं, लेकिन आत्मा की तलवार आपके पास होनी चाहिए, परमेश्वर का वचन आपके पास होना चाहिए। दोस्तों याद करिए, मिस्र से हमारे पूर्वजों को परमेश्वर ने छुड़ाया था गुलामी से, और किस तरीके से लाल समुद्र पार करके उस रेगिस्तान में जब हमारे पूर्वज आए और रहे। परमेश्वर ने उनका रास्ता दिखाया, लेकिन 40 साल तक उसी रेगिस्तान में वो भटकते रहे, मर गए, भटकते रहे। क्यों भटकते रहे? क्योंकि उनके पास वचन नहीं थे। याद करिए दोस्तों, उसी रेगिस्तान में यीशु मसीह भी गए थे, उपवास के साथ, उपवास के संग, प्रार्थना के साथ वहां पर थे। और वहां भी शैतान आया और शैतान ने यीशु मसीह की परीक्षा की, लेकिन यीशु मसीह 40 साल नहीं यीशु मसीह ने लगाए, यीशु मसीह ने 40 दिन में ही उस परीक्षा को, उस रेगिस्तान को छोड़ दिया, क्योंकि उनके पास वचन थे। वो वचनों के द्वारा शैतान का सामना कर रहे थे, वो वचनों के द्वारा शैतान को हरा रहे थे। वही वचन जो यीशु मसीह के मुंह में थे, वही वचन जो यीशु मसीह के पास थे, वही वचन हमारे पास हैं। इसलिए हम हारे हुए नहीं हैं, हम विजयी हैं, क्योंकि हमारे पास परमेश्वर का सामर्थ्य है, हमारे पास वो शक्ति है, हमारे पास वो ज्योति है जो वचनों के रूप में हमारे दिल में समाई हुई है। इसलिए मेरे भाई, मेरे दोस्तों, अगर आप परमेश्वर के बच्चे हैं, अगर आप समझते हैं कि यीशु मसीह में आप जिंदा हैं, अगर आप समझते हैं कि यीशु मसीह में आपने नया जन्म प्राप्त किया है, तो मेरे दोस्तों, आपका हर पल, आपका हर क्षण, आपका जीवन का हर पल, आपका हर काम वचनों के द्वारा होना चाहिए। अगर आपके जीवन में वचन नहीं है तो सोचने का सोचना चाहिए, चिंता का चिंता की बात है अगर वचन नहीं है, क्योंकि वचन नहीं है तो शैतान कभी भी आपको वरगला सकता है, शैतान कभी भी आपको आजमाइश में डाल सकता है, किसी भी रिश्ते के द्वारा, किसी भी आजमाइश के द्वारा, किसी भी इमोशन के द्वारा आपको ब्लैकमेल कर सकता है शैतान, अगर वचन आपके पास नहीं है। और अगर आपके पास वचन है मेरे भाई, तो विजय आपकी है, सुख आपका है। ये संसार हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, ये संसार के संसार का शैतान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। इसलिए वचनों को अपने अंदर रखिए, वचनों को अपनी ज़बान पर रखिए, वचनों को मनन करिए, वचनों के साथ जीवन निभाइए। अगर कोई भी काम हम कर रहे हैं और उसमें परमेश्वर का वचन नहीं है तो वो काम मत करिए, मत करिए वो काम। हमें इमोशन में आकर, भावनाओं में आकर अपने जीवन को नहीं निभाना है, हमें भावनाओं के द्वारा अपने जीवन को नहीं चलाना है, हमें वचनों के द्वारा अपने जीवन को चलाना है। इसलिए जहां वचन है वहां आज़ादी है, जहां वचन है वहां ज्योति है, जहां वचन है वहां परमेश्वर का सामर्थ है। इसलिए वचन के द्वारा अपने जीवन को निभाइए। आइए हम प्रार्थना करते हैं सुबह में। इस सुबह हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर कि तेरे वचन हमारे अंदर हैं और तेरे वचनों की शक्ति हमारे पास है। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं और प्रार्थना करते हैं कि सुनने वाला हर भाई बहन उन वचनों के द्वारा अपने जीवन को चलाए। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से आमीन, आमीन।